हेलो एबरीबन मैसेव लखमी चंद फॉम मैथेमेटिक सॉलूशन आज हम डिसकस करेंगे एप्लाइट मैथ और इसमें आपका टॉपिक है रेशिज एंड गेम्स यह आपका जो टॉपिक है वह आपका SSC, UPSC, CGL, ठीक है बैंकिंग, रेलवे ठीक है इन सभी के लिए आपका इंपर्टेंट है, तो इसमें आपका जो फ़स्ट गुआका पॉइंट है, कि सबसे पहले आपका जो टारम्स हैं, जैसे आपने लिए आएकि इस ड ऐड हीट, तो द आड हीट हमारा क्या होता है, कि आपका जो फिनिशिंग पॉइंट है, मतलब जो आपके पार्टिशी पै है कि if A beats B, यदि A B को beat करता है, it means A ने जो भी आपकी race की length होगी, उसको पूरा travel किया है, और B ने जिस length से वो beat किया है, उसमें कम किया हुआ है, जैसे मैंने लिया आपका, कि ये मेरा 100 meter का कोई भी race है, और B जो है वो आपका A जो है B को 10 meter से beat करता है, तो B आपका यहां पहुंच पाया है, और A अपना finishing point पर आ गया है, ये point जो होता है आपका, ये starting point है, ये आपका finishing point है, ठीक है, तो आपका A ने पूरा 100 meter travel कर लिया, पर B आपका 10 meter पीछे रगया, तो A beats B का मतलब आपका ये होता है, अब मैं कहता हूँ कि A gives का start, अब आपका A gives start 10 meter by B, तो इसका मतलब क्या है, आपका, कि A start दे रहा है, तो A जो करेगा, वो starting point ये होगा, और B का जो start दे रहा है, या 10 meter से दे रहा है, तो आपका ये part जो होगा, वो 10 meter होगा, B आपका यहां से run करना शुरू करेगा, तो ये give the start का मतलब होता है, तो आपका beats करता है, या start, और इसमें आपका जो को basic, जितने भी type के इसमें questions होंगे, तो उसमें आपका क्या है, कि V1 upon V2, that will be equal to D1 upon D2, आपका सभी questions आपके इसी concept से solve होंगे, V1 upon V2 means speed of the participant, जो आपका first participant है, और आपका second जो participant है, उनके जो speed का जो ratio होगा, उनकी distance जो travel होई है, उनके ratio के equal आएगा, आपने इस concept को इसमें use करना है, दूसरा आपने है कि यह आपका speed किलो मीटर पर आर में है, और आप उसको मीटर पर second में convert करना चाहते हो, मीटर पर second, तो आपकी जो भी speed है, उसको into 5 upon 18 कर दोगे, तो आपका मीटर पर second में convert हो जाएगा, जो भी speed given है, आप उसको इससे multiply करते हो, और आपको यह मीटर पर second में given है, और आपको जो मुझे kilometer पर hour बनाना है, तो आप इसको 18 upon 5 से आप multiply करते होगे, तो आपका kilometer पर hour में convert हो जाएगा, तो means आपके यह जो points हैं, यह आपके key points हैं, यह अपने mind में रखने हैं, क्योंकि speed आपने, यह नहीं कि एक की तो kilometer पर hour मिली है, और दूसरे की आपने, जो है, meter पर second में, तो आपका answer नहीं आएगा, तो आपका जो points अपने mind में रखने हैं, वो आपका की beats मतलब क्या होता है, give the start का मतलब क्या होता है, और हमने जो formula यूज़ करना है, वो that will be, V1 upon V2 is equal to D1 upon D2, यह given question है, उसके according आपका A 50 meter run कर रहा है, same time में, और B आपका 50 meter run कर रहा है, और वो केता है कि मेरे पास एक thousand meter का race है, यह मैंने यहां ले लिया कि race मेरा जो है, वो thousand meter का है, तो आपका जो है B A को किस distance से beat करेगा, इसका मतलब है, आपने B जो है, वो आपका starting point दोना का, आपका A और B का यह ही है, ठीके, अब वो जो B इसको beat कर रहा है, it means B ने आपका thousand meter distance travel की है, और A आपका, suppose कि मेरा जो finishing point है, यहां पर है, or let it beats, means B beats A by x meter, it means आपका जो B की जो distance होगी, distance of B, आपका distance of B, that will be equal to thousand meter, and distance of, distance of B, and distance of A, that is a thousand minus x meter, अब speed, speed of A, A आपका इस distance, मतला हम यह तिन distance दबल करा है, same time में, और B आपका इतना, तो speed of A, अब आपका speed of A, that will be equal to distance upon time, तो 40 upon, मैंने ले लिया कि वो y time में यह तिन distance डबल करता है, और speed of B, आपका B की जो speed दिदा है कि, that will 50 upon y, अब according to formula, V1 upon V2, that will be equal to D1 upon D2, अब आप value put करते हैं, V1, that is a 40 upon y, और मैं इसको divide करूँगा, तो reciprocal करके इसको में multiply कर रहा हूँ, तो y upon 50, that will be कि मैंने पहले first speed लिया है, A की, A की distance लिएगा, A की distance is thousand minus x, यह मैंने thousand minus x, और B की distance आपकी thousand, y से आपका y cancel, 0 से आपका 0 cancel mean is equal to, यह आपका 4000, is equal to, यह आपका 5000 और minus 5x, अब 5x is equal to 1000, और x is equal to 200 meter, according to question, आपका आपकी distance traveled by b, that will be 100 minus x, वो आपका x कम travel करेगा, और A की आपकी distance होगी 100, अब speed of A, उसने बुलाएं कि 36 seconds में करता है, means distance upon time, मैंने आपका यह speed निकाल दी, और b की speed y upon 45, according to formula, speed of A means v1 upon v2, that will be equal to d1 upon d2, अब v1 is y upon 36 and divided y, तो मैं इसको multiply करता हूँ, and 45 upon y is equal to distance of A, that is 100, and distance of b, that is 100 minus x, y से आपका y cancel, 9 से आपका 5, और यह आपका 4, by cross multiplication, 500 minus 5x, that will be equal to 400, और आपका 5x is equal to 100, and x is equal to 20 meter, तो आपका जो second question है, इसका जो आपका answer होगा, that will be 20 meter, तो जो मैं आपका यह question discuss करा हूँ, these belongs to M.L. Agrawal of class 12 applied maths, in a 500 meter race, if A beats by 90 meter or 18 second, speed of A is x and speed of B is 90 upon 18, that is 5 meter per second, अब distance doubled by A, आप A जो B को beat कर रहा है, it means distance doubled by A, that will be 500, and distance doubled by B, that will be equal to 500 minus 90 means 410 meter, क्योंकि यह 90 meter से आपका beat कर रहा है, तो 410, अब according to formula, V1 upon V2, that will be equal to D1 upon D2, V1 speed of A, that is x, and V2 speed of B is 5, and D1 that is a distance of A, means 500, and D2 distance of B, 410, so the x speed of the A, that will be equal to 5, यह 0 कैंसल करते हैं, तो 50 upon 41 into 5, यह आपकी x, इतने meter per second, अब वो कहता है कि find the time taken by the A to complete the race, तो time is equal to, आपका time, आप देखो इसके लिए आप फर्मुला यह भी याद रख सकते हैं यहाँ से, कि आपका यह distance, यह आपका S और यह T, time निकालना है, means distance upon speed, उसका आपने time निकालना है, तो time is equal to distance, distance is of 500 meter, so time is equal to 500 upon speed, इसको आपने divide किया, 50 into 5 और यह आपका 41 numerator में आ जाएगा, तो आपका यह 0 से 0 cancel होगा, 5 से आपका यह 10 और 5 से आपका यह 2, so that will be 82 seconds, तो आपको जो इसको टाइम लगेगा, A को complete करने मेरे इसको, and these will be 82 seconds, so according to this question, कि if the length of the race, that is x, मैंने इसकी race को जो है, x meter लिया हुआ है, and वो कह रहा है कि if A gives the start B by 60 meter, A आपका start दे रहा है, it means आपका जो B है, वो आपका यहां से start करेगा, means 60 meter, तो अब आपका जो B से जो डिस्टेंस टबल होगी, that will be 60 minus x, यह आपकी B की डिस्टेंस यहां लेकर देता हूँ, आपका 60 minus x, और A की डिस्टेंस जो होगी, वो आपकी x होगी, इसमें, अब कराएगे, if the ratio of their speeds is 4 is to 1, तो means speed of A, that is 4, आप M, कुछ भी ratio है, तो आपका 4M ले सकते हो, यहां पर मैंने x महाँ यूज किया है, और इसको आप M ले सके, according to formula V1, मैंने आपका 4M upon M, M मैंने multiply factor लिया है, तो यह मैंने cancel कर लिया है, and distance double by A, A ने आपका x distance double किया है, and x minus 60, not 60 minus x, sorry, यह आपका x minus 60, total message 60 minus करना है, नकि 60 message x, sorry, तो यह आपका x minus 60, अब आपका मैं इसको cross multiply करता हूं, means x is equal to 4x minus 240, और आपका 240 दर means 3x is equal to 240 and x is equal to 80 meter, तो आपका जो track की और race की जो length थी, that will be 80 meter, according to this question, length of race आपकी जो है, वो 200 meter की है, और speed of A जो है, वो आपका 6 km पर आ रहे है, तो मैंने इसको km पर आ रहे हैं, तो मैंने इसको km पर आ रहे हैं, को meter per second 5.18 से means 5.3 meter per second, B की speed मेरे को अभी नहीं मालूम है, अब उसने बुलाए कि यह A जो है, B को 16, 18 meter का start देता है, means आपका A का जो static point यह है और B का starting point यह है, 18 meter कम करेगा, और इसको start देने के बाद भी, वो उसको 6 seconds से beat करता है, तो पहले मैं निकालूँगा कि मैंने 6 seconds से beat करता है, तो इसका मतलब आपका यह length मुझे निकाल लिए कि यह कितना length होगा, जिससे उसे वो beat किया हुआ है, तो पहले मैं A की आपकी distance निकालता हूँ, तो speed आपका यह हो गया, तो distance traveled by A, distance traveled by A in 6 seconds, 6 seconds में आपका जो होगा, तो distance is equal to speed, आपका 5 upon 3 into time 6, so that will be 10 meter, इसका मतलब यह आपका जो X है, means 10 meter से आपको वो beat कर रहा है, उसको further, it means आपको 10 meter से उसने beat किया, 18 meter का उसको start दिया था, तो distance traveled by B, that will be 200 minus 28, तो यह आपका हो जाएगा 172 meter, distance traveled by A, that will be 200, अब है according to formula V1, speed of A, that is 5 upon 3, upon speed of B, मैंने जोम किया, that is X, is equal to distance traveled by A, that is 200, and distance traveled by B, that will be 172, अब आपका यहां से इसको cancel करते हैं, तो 5 से आपका ही हो जाएगा, that will be 40, और यह 120X, that will be equal to 172, और X is equal to 172 upon 120 meter per second, और यह आपको kilometer per army change करना है, तो it means that will be equal to 172 upon 120 into 18 upon 5, यह आप यह से, इसको cancel, तो 3 से आपका यह 6 हो जाएगा, और 3 से आपका यह 4, और 2 से आपका यह 20, और 2 से आपका यह 3, तो यह आपका 3 से, 3 to the 6, 3, 7 to the 21, और 3 or 2, 5 upon 100, so that will be 5.16 kilometer per hour, next question, if the ratio of the speeds of the participants is a 3 to 4, and A has the start of 140 meter, it means B का starting point यह है, A का starting point यह है, वो कह रहा है कि by which distance A wins the race, कि A आपका win करेगा, A आपका win करेगा, मैंने लिया कि वो X meter से win करता है, तो उसने आपका जो distance table, आपका जो B होगा, तो B की आपकी distance कितनी भी जाएगी, 500 minus X, और A ने आपका जो start कितना लिया था, 140 का तो distance double by A, that will be 500 minus 140, that will be 360 meter, and A का आपका जो, B का जो distance है, that will be 500 minus X, और speed का ratio आपका, मैंने X, यहाँ पर मैंने लिया है, यहाँ multiplying factor में दूसरा change कर लेता हूँ Y, और यहाँ पर भी आपका Y, आप according to formula, V1 upon V2, so means 360, speed of A, sorry, distance of A upon distance of B, 500 minus X, and speed of A, 3Y, and speed of B, that is 4Y, Y से आपका Y cancel out हो जाएगा, 3 से आपका यह 120 cancel out हो जाएगा, और आपका 4, तो that will be 480 is equal to 500 minus X, और X is equal to 20 meter, मतला A जो है, आपका 20 meter से game को win, मतला race को win कर लेगा, next question, if A beats B by 20 meter, and A beats C by 28 meter, इसका मतला है, आपका A 100 meter travel करेगा, तो B आपका 80 meter travel कर रहेगा, A आपका 100 करेगा, तो C आपका 72, तो आपका जो B जो है, C को किस meter से आपको beat करेगा, तो divide this 2 equation by 1 equation, तो यहाँ पूरा लिख रहे होई equation 2 divided by equation 1, तो आपका A divided to 8 upon C divided by, तो इसको multiply करके reasonable लिखते हैं, B upon A, that will be equal to A, आपका 100 upon 72, और into 80 upon 100, यह आपका 100 cancel out हो जाएगा, और यह 8 से 10 आजाएगा, 8 से 9 और यह आपका A cancel, means B is to C आएगा, that is 10 is to 9, और आपका race कितने का था, 100 का था, तो इसका मतलब क्या है कि यह 10 मीटर चलता है, तो यह 9 मीटर, तो मैं इसको 10 से multiply कर दिया है, तो यह आपका आपका 100 हो जाएगा उपर, तो means 100 upon 90, तो it means B beats C by 10 मीटर, इन देसा next question, if A beats B by 20 मीटर, and B beats C by 10 मीटर, तो आपका A beats B by 20 मीटर, तो A आपका 100 मीटर ट्रवल करेगा, तो means that will be 80 मीटर, 20 मीटर से वो बीट कर रहा है, and length of the race, that is 100 मीटर, यह आपकी 100 मीटर की race है, and B beats C by 10 मीटर, तो आपका जो B or is to C, that is 100 by 90, यह आपका number 2 equation है, यह आपकी number 1, तो यह मैंने distances का ratio निकाल लिया है, अब मैं इसमें distance का ratio निकालता हूँ, तो आपका, वो कह रहा है कि, how much by A beats C, आपका A जो एस C को किस से बीट करेगा, means multiply, तो equation 1, multiply by equation 2, इनको आप multiply कर दोगे, तो A upon B into B upon C, that will be equal to 100 upon 80, or into 100 upon 90, तो यह आपका B से B cancels रहा, means A is to C, that will be equal to, यह 20 से मैंने 100 के अंस के लिया, means 100 upon 72, so means A will beat C by 28 meter, तो आपका यह 28 meter से उसको beat करेगा, according to question number 9, in a 200 meter race, if A beats B by 18 meter, A जो है B को beat कर रहा है by 18 meter, तो आपका A जो distance टेबल लगेगा, 200, और B आपका 182 meter, 18 meter से beat कर रहा है, उसको beat कर रहा है, और A beat C by 31 meter, इसका मतलब आपका A is to, जो C होगा, वो आपका 200 meter की race है, और 169, 31 meter में आपका इतना distance रपड़ लगेगा, तो अब हो कह रहा है कि B, C को किस distance से beat करेगा, तो मुझे यह आपका number 1 equation और यह आपकी number 2 equation, if length of race is 350 meter, दोखो मैं अभी जो study कर रहा हूँ 200 meter की है, मुझे 350 meter में आपका answer निकालना है, तो पहले मैं B is to C निकालता हूँ, तो means A is to C divided by A upon B, तो मैंने इसको multiply करके reciprocal लिख दिया है, is equal to, आपका 200 upon 169 और into 182 upon 200, यह आपका cancel out हो जाएगा, और 13 से आपका 13 और 14 हो जाएगा, यह आपका 13, और यहाँ A से A, so means B is to C that will be equal to 14 upon 13, अब मुझे 350 मीटर की रेस में आपका 14, तो कोई unit method से भी निकाल सकते, 14 मीटर चलता है, तो वो आपका 13 मीटर चलेगा, तो 350 के लिए कितना चलेगा, तो means इसको मैं 25 से multiply करता हूँ, तो 25 into 14 that will be 350, और 25, 65, 6 और 26 और 6, 32, 325, it means B will beat C by 25 मीटर, 15 according to question, तो आपका मैंने फंदा length of race, तो मैंने लिया है कि आपका जो race की जो length थी, वो आपकी X मीटर थी, अब A जो है वो beat कर रहा है, वाई 15 मीटर to B, तो means distance of A to B का जो ratio होगा, यह आपका A beat कर रहा है, तो यह X restantable करेगा, B आपका X minus 15, क्योंगो वो 15 मीटर से beat कर रहा है, but A beat C by 29 मीटर, means A is to C होगा, वो आपका X distance means X minus 29 मीटर, यह आपका number 1 equation, और यह आपकी number 2, with the help of this, find the ratio of B is to C, because आपको B is to C का ratio given है, तो आपका B is to C means equation 2, divided by equation 1, आप equation 1 को divide करेंगे, तो means A is to C, और इसको divide करेंगे into B is to A, that will be equal to X upon X minus 29, और multiply करके, आपका reciprocal X minus 15 upon X, यह आपका cancel out होगा, और यह आपका A, means B is to C, that is X minus 15 upon X minus 29, but according to problem, if B and C both start, the race from a same point, then B beats C by 15 meter, तो B आपका C means, according to question B is to C, that is X upon X minus 15, so according to this is number 4 equation, 1, 2 and this is 3, so by 3 and 4, so by 3 and 4 we will compare, this is B is to C or यह आपका B is to C, means X upon X minus 15 is equal to X minus 15 upon X minus 29, by 3 and 4, 3 और 4 से, अब इसको cross multiply करते हैं, means X square minus 29 X, that will be equal to, यह आपका 50 नहीं है, sorry 5 नहीं है, तो यह X square plus 225, और minus 30 X, X square आपका cancel out होगा, means X is equal to 225 meter, means जो race की जो length थी, that will be 225 meter, according to this question, speed of A, क्योंकि A आपका 4 minutes, 54 seconds में cover करता है, B आपका 5 minutes में cover करता है, तो मैंने इसको second में convert किया, तो यह आपका उजाएगा 294 seconds, और इसको मैंने किया second 300, तो speed सा आपकी निकल के आगई, अब वो कह रहा है कि A, B को किस distance से beat करता है, तो आपका जो race था, यह आपका total 1000 meter का था, आपने लिया कि वो X meter से beat कर रहा है, तो distance of B, B आपका इतना trouble करेगा, तो that will be 1000 minus X, और A आपका 1000, तो speed of A, 1000 upon 294, upon speed of B, तो मैं इसको multiply करके 300 upon 1000, is equal to distance of A, 1000 and distance of B, 1000 minus X, अब इसको solve करते हैं, यह आपका 1000 cancel हो जाएगा, यह आपके जो two zeros हैं, आपके इससे cancel हो जाएगे, आप मैं इसको cross multiply करता हूं, तो means 3000 minus 3X, that will be equal to 2940, और आपका जो 3X होगा, 2940, that will be 60, आपका 60 हो गया, और X is equal to 20 meter, तो आपका जो X means A beats BY 20 meter, वो आपका 20 meter से इसको beat करेगा, वो आपका इससे, तो means B और C का जो speed का ratio होगा, वो आपका यह हो जाएगा, और A और B का जो होगा, आपका यह हो जाएगा, अब वो किरा है, किस distance से आपका A, C को beat करेगा, तो इदि यह आपका number 1 है, और यह आपका number 2, तो आपका A is to B, into B is to C, मैंने दोनों को multiply कर दिया, तो यह 600 upon 540, और into 500 upon 450, यह आपने multiply किया है, यह two zeros मैंने यह से cancel कर दिया, 5 से आपका यह 9 हो गया, और 6 से आपका 9, और 6 से आपका यह 100, तो means a 100 upon 81, यह आपका A is to C is a 100 upon, तो A जो C को beat करेगा, वो आपका 81 means 19 meter, but in case of 100 meter race, तो वो 100 meter की race में आपको इससे beat करेगा, अब वो किरा है कि 400 meter की race है, तो वो कितने करेगा, 400 करने के लिए, आप इसको 4 से multiply कर दो, इसको 4 से means you will get 400, और upon 4 और 32, 324, अब 324 आपको minus कर दोगे, इसमें से means A beats C by 76 meter, तो यह आपका 76 meter से उसको beat करेगा, तो आपका, सबोज करो आपका जो game है, वो यह 100 point का है, और A gives the 20 point to B, it means B को आपके 80 points मिले, 20 कम मिले, तो point देने का मतलब यह होता है, मतलब है, A को जो point देता है, उसको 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 पूरे जितने का point game था, उतने point मिले, और उसको उतने second को participant जो उसको कम मिले, तो वो आपका gives the point का मतलब यह है, तो अब इसमें आपका जो next question है, कि if in a game of the 90 points, A gives the 15 points to B, तो A जो है आपका वो B को 15 points देता है, means 90 point का game था, 15 point देदेगा, means A is to B, that is 75, but in a same game, means of the 90 points, A gives the 30 points to B, C, तो आपका A is to C, that is 92, 30 means 60 points, यह number one equation, और यह आपकी number two equation, अब आपने find out करना है, कि आपका जो उस game में, B जो है C को कितने point आपका देगा, तो B is to C के लिए मुझे क्या करना है, कि A is to C divided by A is to B, that will be 90 upon 60 divided by, तो मैं इसको multiply कर रहा हूँ, 75 upon 90, तो यह आपका cancel out हो जाएगा, और that will be, यहाँ A cancel होगा, means B is to C, that will be equal to 15 से यह, 15, 5 जा और 15, 4 जा, 5 upon 4, यह आपका game जो है, 100 point का है, तो इसको मैं यहाँ पर 100 लाने के लिए, 20 से multiply करता हूँ, तो यहाँ भी 20 से means 100 upon 80, B, तो means in a game of 100 points, B will give 20 points to C, वो आपका 20 points उसको देगा, और according to this given question, if A gives the 20 points to B in a game of 60 points, and A gives the 18 points to C in a game of 90 points, तो भो कहरा है कि, how many points will be given by C to B in a game of 120 points, यहाँ आपका 120 points का game है, तो आपका C जो है, B को कितने आपके points देगा, तो अब देखो A is to B मालूम है, और मुझे निकालना है, अब आपका C is to B, तो C is to B निकालने के लिए, मैंने क्या गिया इसको, कि A B divided by A is to C, that will be equal to 60 upon 40, और इसको रेसिपल करके 72 upon 90, यह आपका 0 कैंसल कर सकते हो, 9 से आपका यह 10 हो जाएगा, 9 से 8 हो जाएगा, 4 से आपका 2 हो जाएगा, तो यह मींस 12 upon 10, यह आपका आजाता है यहाँ से, और यहाँ से आपका डिवाइड करेंगे, means A by B into C by A, तो आपका C is to B, that is this, आप कराएगे न, गेम ओप 120 पॉइंट, तो मैं इसको 10 से मल्टिप्लाई कर देता हूँ, तो यह आपका 10, और यहाँ भी 10, तो means 120 upon 100, तो आपका वो कितने पॉइंट दे रहा है, 120 का गेम है, तो इसको 100 मिल्टि मीज, then he or she will give 20 points to B, यह आपके 20 points देगा B को, next question, if A gives the 15 points to B, and A gives the 30 points to C, and B gives the 20 points to C, आपका इसमें सभी को दे रखा है, मतला A आपको जो B को देता है, वो 15 points देता है, तो वो कहरा find the points of the game, तो मैंने लिया है कि, let points of game be X, मैंने total जो points लिये हैं, वो X points ले लिये, जब A आपका 15 points देता है B को, means A is to B, that will be X upon X minus 15, and A gives the 30 points to C, means A upon C, that will be equal to X upon X minus 30, but same points B gives the 20 points to C, it means you have these two, C is equal to X upon X minus 20, अब इन दोनों की help से आप B is to C निकालो, तो डिवाइड जैसा A divided C, divided by A, B, that will be equal to X upon X minus 30, और इन्टू करके में रेसिपल लिखता हूं इसका, तो X minus 15 upon X, so this will be A is to C into B is to A, यह आपका cancel out हो जाएगा, that will be X minus 15 upon X minus 30, तो आपका B is to C, तो आपका B is to C, तेसा आपका, और वहाँ से B is to C, means comparing these two, means X upon X minus 20, that will be equal to X minus 15 upon X minus 30, by cross multiplication X square minus 30 X, that will be equal to X square minus 35 X plus 300, यह X square cancel out हो जाएगा, means 5 X is equal to 300, और X is equal to 60, तो आपका जो game था, वह 60 points का था, Thank you students, Thank you for watching, Please subscribe my channel,